हेलो फ्रेंड, मैं Anand raj आप सबके बीच। देखिए आज हम देखिए जो दिसंबर 2021 में ऑनलाइन एग्जाम हुआ था ctet का, उसका हम 16 तारीख को cdp का क्वेश्चन डाल दिए थे, समझे आप लोग देख लीजिएगा। आज हम 16 के बाद अब 20 दिसंबर को एग्जाम हुआ था, 16 दिसंबर का डाल दिए हैं, आज डालेंगे 20 दिसंबर का, देख लीजिए यहाँ डेट भी लिखा हुआ है 20/12/2021, समझे। तो 20 तारीख का एक क्वेश्चन है। ऐसे ही आपका जितना भी एग्जाम हुआ है सेट में उसका कर देंगे, फिर पेपर 2 का डालेंगे, फिर ईवीएस मैथ ये सब का हम डाल देंगे। क्योंकि देखिए प्रीवियस ईयर आप बना लेते हैं तो आपका गारंटी है कि आपका 100 प्लस नंबर आराम से चला आएगा, समझे। इसी पर आधारित आपका क्वेश्चन रहता है। तो cdp का पूरा क्वेश्चन देखिए, इसमें हम चारों ऑप्शन समझाते हैं आपको, ये ऑप्शन क्यों होगा ये क्यों नहीं होगा, तो आप पूरा वीडियो देखने की कोशिश कीजिएगा जिससे आपको अच्छा समझ आएगा, समझे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं cdp का। पहला क्वेश्चन है आपका कि इनमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है, यानी कह रहा है कौन विकास का सिद्धांत नहीं है। तो पहला ऑप्शन है विकास एक धारणीय और एक आयामी होता है। देखिए आपको पता होना चाहिए विकास क्या होता है कि बहुआयामीय होता है, समझे, और क्या होता है कि मिश्रित होता है, समझे। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि विकास आपका शारीरिक पक्ष में भी होगा, आपके सामाजिक पक्ष में भी होगा, आपके नैतिक जितना भी मतलब विकास का होता है, आपका संज्ञानात्मक हुआ, उसके बाद आपका संज्ञानात्मक हुआ, सब में होता है, इसीलिए इसको बहुआयामी बोला जाता है। तो ये क्या हो गया आपका, गलत हो गया। वृद्धि क्या होता है, एक आयामी होता है जो सिर्फ शारीरिक पक्ष में होता है। तो अब विकास के संदर्भ में पहला जो ऑप्शन है कि विकास एक धारणीय और एक आयामी होता है, क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है कि विकास ऊपर से नीचे और केंद्र से बाहर की, एकदम सही बात है। ऊपर से नीचे जो होता है उसे हम लोग कहते हैं शीर्षगामी, जिसे हम लोग इंग्लिश में सेफेलोकॉडल, और केंद्र से बाहर जिसको हम लोग अधोगामी, जिसे हम लोग प्रोक्सिमोडिस्टल बोलते हैं, समझे। तो सही है। विकास अनुवांशिकता और संपोषण से प्रभावित, संपोषण मतलब पर्यावरण, इससे भी प्रभावित होता है अनुवांशिकता, और पर्यावरण क्या होता है कि उसके द्वारा भी प्रभावित होता है, तो ये भी सही है। तीसरा चौथा ऑप्शन है कि विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, तो ये भी क्या है आपका सही है कि जब बच्चा को जिस परिप्रेक्ष्य में रखिएगा, बच्चा को जैसा परिप्रेक्ष्य में रखिएगा, जैसा सामाजिक वातावरण रखिएगा, जैसा सांस्कृतिक वातावरण रखिएगा, बच्चा का वैसा विकास होगा। इसीलिए पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, एक नंबर हो जाएगा, समझे कि कौन सा सिद्धांत नहीं है, तो विकास एक धारणीय और एक आयामी होता है जो नहीं होता है, समझे, या नहीं बोला है, इसलिए पहला ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है कि शीर्षगामी सिद्धांत विकास के किस क्षेत्र पर लागू होता है। देखिए एक चीज़ मालूम होना चाहिए, विकास का जो दिशा का सिद्धांत होता है, जो दो दो प्रकार का दिशा होता है, एक होता है शीर्षगामी जो शीर्ष से पैर की तरफ होता है, दूसरा होता है आपको अधोगामी जो आपका केंद्र से बाहर की तरफ होता है। तो ये दिशा का सिद्धांत है जो शारीरिक पक्ष पर लागू होता है, समझे। तो ये कह रहा है कि जिसे गामक यानी जो मोटर जो जो गति कर सके, समझे, उसी को हम लोग शारीरिक पक्ष में होता है, समझे, जिसे हम लोग गामक कौशल बोलते हैं, गामक विकास बोलते हैं। तो वही लिखा है कि शीर्षगामी सिद्धांत विकास किस क्षेत्र पर लागू होता है, तो आपका गामक विकास पर लागू होता है, यानी मोटर डेवलपमेंट पर लागू होता है। शीर्षगामी बोले या अधोगामी बोले, दोनों गामक विकास यानी शारीरिक पक्ष पर लागू होता है, समझे। भाषा विकास पर शीर्षगामी सिद्धांत नहीं लागू होगा, ना संज्ञानात्मक पक्ष पर होगा, ना नैतिक विकास पर होगा, ना आपके संवेगात्मक पक्ष पर होगा। कौन पर? गामक विकास यानी आपके शारीरिक पक्ष पर होगा, यानी आपके मोटर डेवलपमेंट जिसे हम लोग बोलते हैं। तो दो का आंसर क्या हो जाएगा? शीर्षगामी सिद्धांत यानी जो सिर से पैर यानी गति करे, समझे, आपका केंद्र से बाहर एक गति, तो ये शारीरिक पक्ष पर ही हो सकता है, जो गति करे उसी को हम लोग गामक यानी मोटर स्किल बोलते हैं। आगे आपका तो इसका आंसर दो का क्या हो जाएगा? आपका एक नंबर हो जाएगा, गामक विकास, समझे, यानी शारीरिक पक्ष में होता है। तीसरा क्वेश्चन है कि भाषा विकास के संदर्भ में संवेदनशील अवस्था कौन सी? संवेदनशील मतलब सेंसिटिव अवस्था जिसमें बच्चा भाषा अधिक सीख सके, समझे। तो देखिए जन्म जन्म से पूर्व तो बच्चा भाषा सीखता नहीं है, समझे। युवा अवस्था में बच्चा तो बहुत भाषा सीख लिया रहता है, यानी बोला है कौन में ज़्यादा सीख सकता है बच्चा। मध्य तो आपका हो गया, मध्य का जो काल होता है आपका छः से बारह होता है, और आरंभिक का होता है आपका दो से छः होता है, जिसमें बच्चा सबसे ज़्यादा सीखता है तो वो प्रारंभिक अवस्था में सीखता है, यानी प्रारंभिक बाल्यावस्था में बच्चा सीखता है भाषा। समझे, जो दो से छः साल आपका होता है इसमें बच्चा ज़्यादा बच्चा को जितना अनुकरण करेगा, जितना वो देखता है तो वो सीखते जाता है। तो आपका जो इसका आंसर हो जाएगा कि भाषा विकास के संदर्भ में संवेदनशील अवस्था कौन सी है, तो वो आरंभिक अवस्था होता है, समझे, यानी दो से छः साल में बच्चा अधिक भाषा सीखता है। तो इसका आंसर आपका तीन का क्या हो जाएगा, दो नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि परिवार में आरंभ होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखते हैं और आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित करते हैं, क्या कहलाती है। देखिए आपको मालूम होना चाहिए कि परिवार समाजीकरण का प्राथमिक या प्रारंभिक क्या होता है, कारक होता है, समझे। उसके बाद स्कूल हुआ, विद्यालय स्कूल हो गया, मीडिया हो गया, समझे, पास पड़ोस हो गया, ये सब द्वितीयक में आता है। लेकिन परिवार के निकटतम सदस्य बोले तो भी प्राथमिक यानी प्रारंभिक समाजीकरण में आता है। तो वही क्वेश्चन है, परिवार यहाँ दे दिया और यहाँ बच्चे अपने व्यक्तिगत बच्चा क्या है, उनके किनके बेटा, ये सब चीज़ जानता है, भाषा सीखता है, आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित होता है, ये आपका प्रारंभिक समाजीकरण कहलाता है। क्या आपका कहलाता है? प्रारंभिक समाजीकरण कहलाता है, समझ गए। यानी कहने का मतलब क्या हो गया, परिवार क्या होता है, हमारा प्रारंभिक समाजीकरण होता है। इसीलिए चार का आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक नंबर। है। द्वितीयक समाजीकरण वैसा तो जो बच्चा स्कूल हुआ, आपका कॉलेज हो गया, मीडिया हो गया, समझे, फिर आपका आस पड़ोस भी इसी में द्वितीयक समाजीकरण में आता है, समझ गए। तो आपका चार का क्या हो जाएगा, एक नंबर हो जाएगा, समझे। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किस चरण में नैतिक चिंतन शुरुआती सामाजिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित है। यानी क्वेश्चन कह रहा है कि लॉरेंज कोहलबर्ग के अनुसार मतलब किस चरण में यानी किस लेवल में बोल रहा है, यानी इंग्लिश पर according to theory of Lorenz Kohlberg at which level, level बोल रहा है level is moral thinking based on thinking interior perspective of the society, यानी सोसाइटी पर किस पर आधारित होता है। देखिए एक चीज़ आपको बताते हैं, देखिए तीन आपका चरण दिया हुआ है, तीन आपका स्तर दिया हुआ है, लेवल बोलिए। एक है पूर्व पूर्व परंपरागत स्तर, परंपरागत स्तर और आपका उत्तर परंपरागत स्तर। तो देखिए होता क्या है, पहला जो स्तर होता है ना, जो पहला स्तर जो आपका है जिसे पूर्व परंपरागत स्तर कहते हैं, वो क्या होता है, बच्चा किसी बाहरी तत्व के आधार पर वो सही या गलत नहीं, नैतिक निर्णय लेता है। तो ये तो होगा नहीं कि बोल रहा है कि सामाजिक परिप्रेक्ष्य में, यानी समाज जिसे जिस समाज ही ने बनाया है कि चोरी करना गलत बात है, झूठ नहीं बोलना चाहिए, तो ये सब क्या है आपका समाज बनाया हुआ है, समझे। तो ये आपका दूसरा स्तर में होता है। पहला स्तर में बच्चा को सही या गलत वो दूसरे बाहरी तत्व के आधार पर, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर आपको बता रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपके घर पर गेस्ट आया, आप छोटा है, तो देखिएगा बच्चा को डर रहता है कि हम गेस्ट को प्रणाम नहीं करेंगे तो पापा हमारे मारेंगे, तो नैतिक एक तरह का गुण हुआ, तो ये दूसरे तत्व पर आधारित होता है, समझे। ये चीज़ जब हम थोड़ा और सियाना हो जाता है, जब हम परंपरागत स्तर में चल जाते हैं, यानी पारंपरिक चरण में चल जाते हैं, उस समय क्या है कि हम झूठ बोलेंगे तो हमको दूसरा आदमी हंस देगा या जो भी चीज़ है खराब मानेगा, समझे। ये क्या है कि ये शुरुआती जो सामाजिक परिप्रेक्ष्य होता है वो किस में जाता है, तो आपका पारंपरिक चरण में होता है, समझे। पूर्व पारंपरिक में क्या होता है कि हम दूसरे अथी के आधार पर नैतिक या अनैतिक मांगते हैं। इसमें सामाजिक जो समाज का जो चीज़ है उसको नियम कानून बनाता है आपका पारंपरिक चरण में। उत्तर पारंपरिक चरण में हम अपने अकॉर्डिंग, अपने संज्ञानात्मक, अपने संज्ञान के, अपने बुद्धि के द्वारा कोई चीज़ को नैतिक अनैतिक मानते हैं, उसे उत्तर पारंपरिक चरण में होता है, समझ गए। तो ये आप समझ गए होंगे। तो वही क्वेश्चन है कि लॉरेंज कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर नैतिक चिंतन शुरुआती सामाजिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित होता है, तो आपका परंपरा, पारंपरिक चरण हो जाएगा, समझे। तो इसका आंसर पाँच का क्या हो जाएगा आपका, वही कहता है बाहरी तत्व किस, किस चरण में बाहरी तत्व के आधार पर होता था, पूर्व पारंपरिक चरण, सामाजिक परिप्रेक्ष्य, पारंपरिक और बुद्धि के जब आधार पर बोलता था आपका उत्तर पारंपरिक चरण हो जाता। तो पाँच का आंसर आपका दो नंबर हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन है कि पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण से नई सूचनाओं को अपने मौजूदा ज्ञान को शामिल करने को क्या कहते हैं, यानी कह रहा है कि जीन पियाजे के अनुसार बताइए। देखिए आपको ये चीज़ बताते हैं सिंपल एग्जांपल के तौर पर समझिएगा, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन करता है। एक होता है समायोजन, एक होता है आत्मसातीकरण, समझे कि बहुत ज़्यादा आपको कन-, मतलब, कंफ्यूज करेगा, समझे कि दोनों क्या होता है। देखिए एग्जाम इसी को आ-, आत्मसातीकरण को ही हम लोग समावेशन कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, समावेशन, इसको क्या कहते हैं हम लोग, समावेशन कहते हैं, समझे। आ समायोजन इंग्लिश में इसको एकोमोडेशन कहते हैं, इसे एसिमिलेशन कहते हैं, समझे। तो देखिए समायोजन क्या होता है, आत्मसातीकरण क्या होता है, समझिए। देखिए और जब ये दोनों मिल जाता है तो अनुकूलन हो जाता है, ये भी याद रखिएगा, यानी समायोजन और आत्मसातीकरण मिल जाएगा तो अनुकूलन हो जाता है। तो पहले आत्मसातीकरण या समावेशन समझेंगे, एसिमिलेशन जिसे बोलते हैं। देखिए होता क्या है, देखिए देखिए जब आपके अंदर जो ज्ञान है ना, जो आपके अंदर ज्ञान है, जैसे मान लीजिए हम दो का पहरा जान रहे हैं और एक आप तीन का पहरा सीख लिए, तो जब अपने ज्ञान में और एक और ज्ञान को जब शामिल कर लेते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं आत्मसातीकरण। यानी कुछ चेंज नहीं किए, समझे, डायरेक्ट जो हमारे अंदर था वो अब नया ज्ञान को हम दो का पहरा हम जानते थे और नया ज्ञान हमारे लिए तीन का पहरा हुआ, तीन को पहरा हम उसमें संशोधन करके सीखे, जैसे भी सीखे। लेकिन जब हम पुराना ज्ञान में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, जो हमारा पुराना ज्ञान है कोई परिवर्तन उसमें नहीं किए, हम दो के पहरा को बिना चेंज किए हम तीन का पहरा सीख लिए, तो क्या हो गया हमारा, वो हमारा आत्मसातीकरण या उसी को समावेशन एसिमिलेशन बोलते हैं। समझ गए, ये समझ गए होंगे, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगा, समझे। यानी जैसे कह रहा ना कि पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण से नई सूचनाओं को अपने मौजूदा यानी नया जानकारी को अपने जो पुराना जानकारी में उसमें शामिल कर लिए तो क्या हो जाएगा, आत्मसातीकरण नहीं हो जाएगा। लेकिन वही करता है कि यहीं पर क्वेश्चन कर देता कि नई पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण नई सूचनाओं को को शामिल करने के लिए अपने मौजूदा ज्ञान में संशोधन या मॉडिफिकेशन कर रहा है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, तो उसे हम लोग कहते हैं क्या, तो उसे हम लोग कहते हैं समायोजन, समझे। यानी जब हम पुराना ज्ञान में चेंज करेंगे, याद रखिएगा, जब हम पुराना ज्ञान, जब पुराना ज्ञान बोलेगा, मौजूदा ज्ञान बोलेगा, वर्तमान ज्ञान में जब बोलेगा संशोधन, तब समायोजन होता है। हम दिमाग में चीज़ रखिएगा। और जब बोले कि नए जानकारी को शामिल कर लेते हैं, नया जानकारी को संशोधन कर, नया जानकारी में बोले तो आपका आत्मसातीकरण। हाँ, खाली पुराना जैसे बोल दिया कि पुराना में हम संशोधन करते हैं, तब क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर समाज समायोजन हो जाएगा, नहीं तो आत्मसातीकरण ही होगा जब बोलेगा नया ज्ञान को शामिल कर लिया। तो वही क्वेश्चन है कि पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण से नई सूचनाओं को अपने मौजूदा ज्ञान में शामिल करने को क्या कहते हैं, तो आत्मसातीकरण, या इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग समावेशन कहते हैं, इंग्लिश में सिमिलेशन कहते हैं, समझे। इंग्लिश भी देख लीजिए कि from a Piagetian perspective of the process of taking new information into the existing, जो आपके पास नॉलेज है उसमें आप जोड़ लिए तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो एसिमिलेशन। एकोमोडेशन क्या होता है, एकोमोडेशन यानी अपने पुराना ज्ञान में यानी वर्तमान ज्ञान में संशोधन करके जब नई जानकारी को हम शामिल करते हैं तो उसे समायोजन कहते हैं। इससे अच्छा एग्जाम्पल हम नहीं दे सकते, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आपको समझने के लिए। समाजीकरण आप लोग जानते ही हैं, सामाजिक नियमों कानूनों को सीखना समाजीकरण का संगठन होता है, पियाजे में ही थ्योरी में दिया गया था संगठन, समझे। तो आपका छः का क्या हो जाएगा, आपका सी नंबर हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, आत्मसातीकरण हो जाएगा, समझे, यानी छः का तीन नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सात नंबर कि मीना अब शब्दों का प्रयोग करने लगी है तथा यह समझने लगी है कि शब्द वस्तुओं के प्रतीक है, अब तर्क करने लगी है परंतु प्रत्ययों का संरक्षण और क्रमबद्धता नहीं कर पाती है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि देखिए जब बात यहाँ चलाता है, जैसे आपको पता होना चाहिए क्रमबद्धता का गुण, संरक्षण का गुण, ये सब किसमें आता है, पियाजे के तीसरा अवस्था में आता है, यानी किसमें आएगा, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। लेकिन क्वेश्चन करा है कि मीना अब शब्दों का प्रयोग करने लगी है तथा वह समझने लगी है कि शब्द वस्तुओं का क्या है, प्रतीक है। जैसे मान लीजिए उसको गेंद दिखा दिए और गेंद के जगह पर लिख दिए बॉल है तो बॉल लिख दिए, यानी एप्पल है तो एप्पल लिख दिए, तो प्रतीक है, समझे। वही चीज़ है कि शब्द क्या वस्तुओं का प्रतीक होता है। जैसे मान लीजिए एप्पल का चित्र नहीं बनाए लेकिन हम एप्पल लिख दिए या सेब लिख दिए, तो ये समझने लगी है, समझे। अब तर्क करने, कुछ तर्क भी करने लगी है, परंतु प्रत्ययों का संरक्षण और क्रम, क्रमबद्धता नहीं कर पाती, यानी क्रमबद्धता का गुण उसमें नहीं है, संरक्षण का गुण नहीं है, इसका मतलब वो तीसरा अवस्था में नहीं है। वो कौन अवस्था में होगी, दूसरा अवस्था में, जिसे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। इसमें क्या होता है, संरक्षण की कमी होती है, क्रमबद्धता बच्चा क्रम से नहीं कर सकता है। तो आपका क्या हो जाएगा, सात का आंसर क्या हो जाएगा आपका, सात का क्या हो जाएगा आपका, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जो दो से सात साल होता है। इसमें क्रमबद्धता का गुण नहीं आता है, संरक्षण का गुण नहीं आता है। तो सात का क्या हो जाएगा आपका, ए नंबर पूर्व संज्ञा। अमूर्त में तो बच्चा वैज्ञानिक गुण उसमें आ जाता है, उसमें निगमनात्मक चिंतन करने लगता है बच्चा। संवेदी का मतलब आपका पहला अवस्था होता है, समझे, जो आपका जन्म से दो साल होता है। इसमें बच्चा इंद्रिय जनित क्रिया करता है, इसमें वस्तु स्थायित्व का गुण आता है, मानसिक निरूपण बच्चा करने लगता है, समझे। और मूर्त संक्रियात्मक में बच्चा में संरक्षण का गुण आ जाता है, आपका क्रमबद्धता का गुण आ जाता है, समझे, विकेंद्रण उसमें आ जाता है, केंद्रीयता का गुण आपका इसमें रहता है, पूर्व संक्रियात्मक रहता है। तो इसका काल लिख लीजिए, समझे। पियाजे का जो पहला अवस्था है वो संवेदी गामक होता है, जो आपका जन्म से क्या होता है, ये सब याद रखिएगा, जन्म से दो साल, उसके बाद होता है पूर्व संक्रियात्मक दो से सात साल, उसके बाद आया संक्रियात्मक मूर्त संक्रियात्मक जो सात से ग्यारह माना जाता है, उसके बाद लास्ट होता है आपका ग्यारह से पंद्रह, ये आपका क्या होता है, चौथा होता है, समझे, याद रखिएगा, इस चीज पूछ देता है। तो सात का आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। आठ नंबर क्वेश्चन है कि समीपस्थ विकास का क्षेत्र, जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट, यानी जेड जेड पी डी, समझिए किसने दिया है, तो आप पढ़े होंगे जब वाइगोत्स्की पढ़िएगा तो उसमें ये मिल जाएगा। जो समीपस्थ विकास का क्षेत्र या निकृष्ट विकास का क्षेत्र कौन दिया था, तो आपके लेव वाइगोत्स्की दिए हुए थे, समझे। यानी आपका आठ का क्या हो जाएगा, चार नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला क्वेश्चन है नौ नंबर, कौन सा कथन लेव वाइगोत्स्की के मूल सिद्धांत को सही मायने में रखता है। देखिए वाइगोत्स्की आप याद रखिएगा, तीन चीज याद रखिएगा, समाज, संस्कृति और भाषा, ये तीन चीज याद रखिएगा, आपका इसी से काम चल जाएगा। तो देख लीजिए अधिगम एक आत्मन प्रक्रिया, अधिगम देखा सामाजिक प्रक्रिया, यही आपका क्या हो जाएगा कि अधिगम क्या है, एक सामाजिक प्रक्रिया है, समझ गए, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो समाज, सांस्कृतिक और भाषा, तीन चीज याद रखिएगा। तो नौ का आपका क्या हो जाएगा, नौ का दो नंबर हो जाएगा कि अधिगम एक सामाजिक क्रिया है। दस नंबर क्वेश्चन है आपका कि एक प्रगतिशील कक्षा में कौन सा विकल्प सार्थक शिक्षण को बढ़ावा देने के लिए व्यक्तिगत अधिगम विधि का उदाहरण है। सार्थक मतलब सही। तो पहला ऑप्शन है कि निरंतर प्रतियोगिता आपका निगेटिव होता है, मौखिक दंड भी निगेटिव होता है और एक रूपी मानकीकृत पाठचर्या नहीं होना चाहिए, समझे। और केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर अधिगम के मूल्यांकन, एकदम सही बात है कि हम केवल अधिगम का मूल्यांकन नहीं करेंगे, समझे, यानी हम फॉर्मेटिव टेस्ट नहीं करेंगे, हम असेसमेंटिव ये जो सॉरी फॉर्मेटिव बोले हम यहाँ पर समेटिव टेस्ट सिर्फ नहीं करेंगे, हम फॉर्मेटिव टेस्ट भी करेंगे, समझे। तो वही लिखा है केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर क्या करेंगे, अधिगम के लिए भी मूल्यांकन पर बोल देंगे। यहाँ केवल से नहीं समझिएगा कि निगेटिव वर्ड है, समझे। केवल के मतलब यहाँ दिया है केवल ई नहीं करेंगे, हम ए भी करेंगे, समझे। यानी हम फॉर्मेटिव टेस्ट भी करेंगे, खाली सिर्फ समेटिव नहीं करेंगे, यानी साल में अंत में परीक्षा नहीं लेंगे, हम बीच बीच में भी एग्जाम लेंगे, जिसे हम लोग फॉर्मेटिव अधिगम के लिए मूल्यांकन बोलते हैं, समझे। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा किसका, दस का। देखिए क्वेश्चन पूरा पढ़िएगा, यहाँ केवल देख के बहुत आदमी काट देते हैं, समझे। तो आपका क्या हो जाता, दस का क्या हो जाएगा आपका चार नंबर हो जाएगा। केवल अधिगम का मूल्यांकन का स्थान पर अधिगम के लिए मूल्यांकन पर बल देना है, तो दस का चार नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा विकास सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि बच्चों में संज्ञानात्मक विकास सांकेतिक भाषा विकास का पूर्व पूर्वगामी है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि देखिए आपका संज्ञानात्मक विकास पर जोर दे जोर दिए हुए हैं, आपको पता होना चाहिए कौन जोर दिए हुए हैं। तो आपके क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा विकास सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि बच्चों में संज्ञान जो संज्ञानात्मक विकास होता है वो सांकेतिक भाषा विकास के पूर्वगामी है, उसमें विकास होता है, समझे। तो संज्ञानात्मक विकास पर आपको कौन जोड़ दिए हैं, आपके पियाजे दिए, वैसे भी संज्ञानात्मक, और ये सब में तो संज्ञानात्मक लगा नहीं है, ऐसे ही कट जाएगा आपका, समझे। तो आपका ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा हुआ है, लेकिन क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है। संज्ञानात्मक विकास आपका क्या हो जाएगा, पियाजे हो जाएगा, समझे। यानी आपका ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा, आपका एक नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा विकास सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि बच्चों में संज्ञानात्मक विकास सांकेतिक भाषा विकास का पूर्व पूर्वगामी है, आपका आंसर पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत हो जाएगा, समझे। अगला क्वेश्चन है तो यानी ग्यारह का एक नंबर हो जाएगा। वाइगोत्स्की तो आपको सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिए थे, एरिक्सन तो आपको मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिए थे, और वेंडूरा तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत है, इसीलिए आपका एक नंबर ग्यारह का एक नंबर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है कि जेंडर रूढ़िवादिता को रोकने के लिए एक अध्यापक द्वारा कक्षा में प्रयोग की जाने वाली कौन सी विधि उचित नहीं है। पहला है जेंडर पक्षपात को चुनौती देना, हम सही बात है, हम जेंडर पक्षपात को चुनौती देंगे, ये जेंडर पक्षपात हो रहा है उसको हम चुनौती देंगे तो सही बात है, तो ये होगा नहीं। दूसरा ये मतलब ये सही ऑप्शन है, यहाँ निगेटिव पूछ रहा है आपका तो निगेटिव भी हम देखेंगे। कक्षा में बालक बालिकाओं को अलग अलग बैठाने की व्यवस्था करना, देखिए ये आपका क्या हो जाएगा, ये अलग अलग बैठाएगा तो ये जेंडर पक्षपात को तो ये बढ़ावे करेगा, तो ये क्या है कि उचित विधि नहीं है, मतलब रोकने के लिए जेंडर पक्ष रूढ़िवादिता को, ये आपका नहीं पूछ रहा है तो नहीं ये हो सकता है, तो ये आपका ऑप्शन हो सकता है। तीसरा ऑप्शन है जेंडर भेदभाव पर चर्चा करना है, तो हम चर्चा करेंगे जिससे बोलेंगे कि ऐसे लड़की को ऐसे भेदभाव होता है तो उससे आदमी संवेदनशील होगा, ये भी सही हो सकता है, लेकिन यहाँ निगेटिव पूछ रहा है इसलिए हम निगेटिव ऑप्शन खोजेंगे। चौथा है कि ऐसे उदाहरण का प्रयोग करना जिससे लड़के लड़कियाँ गैर परंपरागत भूमिकाओं में दिखाई दे। अब देखिए इसका मतलब हुआ कि लड़के जिससे घर के बाहर के काम करते हैं, लड़कियाँ घर के भीतर, तो हम ऐसा गैर परंपरागत यानी लड़का का देंगे घर के काम करने के लिए, लड़की को घर से बाहर का, इसी को गैर पारंपरिक भूमिका बोलते हैं। पारंपरिक मतलब है जो चल रहा है, जो लड़का घर के काम करता है, घर के बाहर करता है, लड़की घर के भीतर का, तो इसका उलट देंगे, तो ये भी सही बात है। तो आपका जो आंसर इसका हो जाएगा बारह का दो नंबर हो जाएगा। कक्षा में बालक बालिकाओं को अलग अलग बैठाने की व्यवस्था, तो ये जेंडर रूढ़िवादिता को खत्म नहीं करेगा, समझ गए। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा बारह का, समझ गए। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि पारो अपने पिता की बढ़ई के दुकान में उनकी सहायता करती है, समझे, जहाँ पर वह लड़की के लड़की सॉरी लकड़ी के ब्लॉक टुकड़े को अपने पिता द्वारा सिखाई गई विधि से सफलतापूर्वक मापती है। उसे हाल में ही हाल में ही ई डब्ल्यू एस स्कीम के अंतर्गत एक पब्लिक विद्यालय में प्रवेश मिला है, जहां पर वह शैक्षिक अपेक्षा यानी खासकर गणित की सामना करने में असमर्थ है। इस स्थिति में अध्यापक को क्या करना चाहिए, समझे। नहीं क्वेश्चन घुमा पुरा के दिया लेकिन पूछ रहा है कुछ अलग, यानी उसको गणित नहीं आ रहा है तो इसके लिए अब इस शिक्षक क्या करेगा, समझे। पहला ऑप्शन है आपका कि पारो का कहना है कि उसे गणित की क्षमता नहीं, ये कैसे कह दीजिएगा कि आप में गणित नहीं आता, आप नहीं सीखिए, तो ये गलत बात हो गया, तो ये ऑप्शन होगा नहीं। दूसरा है कि पारो को परीक्षा देनी चाहिए, दोहराना आवेदन, देखिए दोहराव आवेदन निगेटिव वर्ड होता है, आपको भी बताए थे, तो ये भी ऑप्शन क्या होगा, परीक्षा भी निगेटिव वर्ड में आता है, ये भी आपका क्या हो गया कि गलत हो गया। तीसरा है कि पाठ्यक्रम और अध्ययन सामग्री को पारे के लिए प्रासंगिक बनाना, पारो के लिए ऐसा बनाएंगे जो उसके लिए उपयोगी हो, जैसे उसको एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे उसके पापा जो थे बढ़ई काम कर, उसी की तरह एग्जाम्पल उसके लिए प्रासंगिक बनाएंगे और पारो द्वारा विद्यालय के बाहर सीखे गए गणितीय अनुभव का समावेशन करेंगे। यानी बोलेंगे तुम्हारे पापा के मान लो चार गो दुकान, चार गो वो बढ़ई अथी सामान है तो पाँच गो और जोड़ दिए तो कै गो हो गया नौ, ऐसे करके पढ़ाएंगे, समझे। तो ये ऑप्शन आपका सबसे बेटर होगा कि पा-, पाठ्यक्रम और अध्ययन सामग्री को पारो के लिए प्रासंगिक बनाना चाहिए और पारो द्वारा विद्यालय के बाहर सीखे गए गणितीय अनुभव का, जैसे मान लीजिए बच्चा अब मान लीजिए सौ रुपया कोई दिया आपको, चालीस रुपया का सामान लिया तो उसको कै रुपया रिटर्न किया, ये भी तो एक तरह का गणित ही चल रहा है आपके वास्तविक जीवन में, ये भी सही। अगला है कि पारो को घर पर सीखे ज्ञान को स्कूल में सीखे पृथक रहने, पृथक मतलब अलग, उसको नहीं जोड़िए, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो आपका क्या आंसर हो जाएगा इसका, तेरह का चार नंबर हो जाएगा, सॉरी तीन नंबर हो जाएगा कि पाठ्यक्रम और अध्ययन सामग्री को पारो के लिए प्रासंगिक बनाना चाहिए और पारो द्वारा विद्यालय में बाहर सीखे गए गणितीय अनुभव का समावेशन करना चाहिए। तो बारह तेरह का क्या हो जाएगा आपका, तीन नंबर आंसर हो जाएगा, समझ गए। आगे क्वेश्चन है चौदह नंबर कि ध्वनि, लय और शब्दों के अर्थ के प्रति सचेतना किस बुद्धि के मूल्य है। तो आप जानते हैं कि आपको हार्वर्ड गार्डनर के अनुसार यह संगीतीय बुद्धि के अंतर्गत, सॉरी क्या क्वेश्चन है, कि ध्वनि, लय और शब्दों के अर्थ के प्रति सच सचेतना किस बुद्धि के बुद्धि के बुद्धि के मूल में। देखिए हाँ यहाँ पर देखिए गाना से रिलेटेड नहीं है, सॉरी, यानी लय से रिलेटेड, यानी भाषा से रिलेटेड चीज़ है कि ध्वनि, समझे। आपका ये चार गो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए, अंतर्व्यक्तित्व तो होगा नहीं और अंतरा व्यक्तित्व होगा नहीं, समझे। अंतर्व्यक्तित्व क्या होता है कि आपका दूसरे के व्यक्ति, दूसरे के आप परिप्रेक्ष्य में देखते हैं कि दूसरा व्यक्ति के बारे में आप जानते हैं कि दूसरा व्यक्ति क्या है कथी नहीं है, और अंतरा व्यक्तित्व तो अपने बारे में होता है, तो ये दोनों ऑप्शन होगा नहीं। और स्थानिक में तो कल्पना किया जाता है, तो ये भी होगा नहीं, तो बच गया आपका कौन ऑप्शन, भाषायिक बच गया। यानी भाषा में ही हम ध्वनि लय कब किस भाषा का प्रयोग कैसे करना है ये डिपेंड करता है। तो ध्वनि लय और शब्दों के अर्थ के प्रति सचेतना ये किस बुद्धि के मूल है, तो ये भाषायिक बुद्धि के है, समझे, यानी लिंग्विस्टिक बुद्धि के है। तो यानी आपका चौदह का क्या आ जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझे। पंद्रह नंबर है कि एक सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में कौन सी आकलन विधि सबसे उपयुक्त होगी। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आइएगा तो छांट सकते हैं। मानक तो आपका निगेटिव होता है, स्मरण भी निगेटिव, एक शब्द वाले वस्तु परक प्रश्न भी, यानी जैसे बिहार की राजधानी क्या है पटना, तो ये सब क्या है, ये सब आपका एक शब्दीय होता है, तो ये भी नहीं होगा। तो आपका सामाजिक ये सहयोगी प्रयोजित कार्य करेंगे, समझे, ये आपका सही हो सकता है, यानी पंद्रह का ए नंबर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में सतत से क्या अभिप्राय है, यानी सतत से आपका क्या अभिप्राय है। पहला है कि अध्यापन के दौरान विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करते हुए छात्रों का साथ साथ मूल्यांकन करना है, उनकी सहायता करना। सतत मतलब लगातार होता है। हाँ, तो ये सही हो सकता है कि अध्यापन के दौरान विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करते हुए छात्रों के साथ मूल्यांकन करना उनकी सहायता, सही हो सकता है। अंक ग्रेड निगेटिव होता है, आपका पेपर पेंसिल टेस्ट भी निगेटिव होता है, स्मरण ये सब निगेटिव होता है, बच गया एक ही नंबर ऑप्शन, यानी आपका पंद्रह का एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा, समझे। सॉरी पंद्रह बोल रहे हैं, सोलह का क्या हो जाएगा आपका एक नंबर आंसर हो जाएगा कि अध्यापन के दौरान विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करते हुए छात्रों का साथ साथ मूल्यांकन करना उनकी सहायता। आपका दो नंबर ऑप्शन अंक ग्रेड आपका निगेटिव होता है, तुलना करना निगेटिव होता है, समझे। निश्चित अंतराल पर पूरे शैक्षिक एक बार तो टेस्ट लेना नहीं और पेपर पेंसिल टेस्ट तो निगेटिव ही जाता है, समझे। स्मरण ये सब आपका योग्यता हो गया, प्रत्यारोहण हो, ये सब निगेटिव सेंस में जाता है, इसीलिए आपका आंसर एक नंबर हो जाएगा सोलह का। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षार्थियों को किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित प्रोत्साहित करना चाहिए, समझे, मतलब किस प्रकार का लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। पहला है परिणीता उन्मुखी, उन परिणीता मतलब होता है मास्टरी ओरिएंटेड, समझे, यानी बच्चा को मतलब ऐसा लक्ष्य कि बच्चा उसमें क्या हो, प्रवीण मास्टर हो जाए, समझे। उसको असफलता बचने के लिए लक्ष्य नहीं निर्धारित करना चाहिए कि एकदम कमजोरे दे दीजिए कि तुम इसमें देखो, असफलता ही क्या होती है, सफलता को एक पहल का सीढ़ी माना जाता है, समझे। हम क्या करेंगे, असफल हुए तो उसको चुनौती के रूप में लेंगे, समझे। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन तीसरा का है असफलता स्वीकार लक्ष्य, असफलता मतलब बार बार आप खाली असफल होइएगा, ये भी नहीं होना चाहिए। आत्म पराजित लक्ष्य, ये भी आपका सेल्फ डिफिन हर बार हारिए जाइएगा, ये भी नहीं, यानी परिणीता अनुमुखी लक्ष्य यानी मास्टरी ओरिएंटेड लक्ष्य को हम क्या करेंगे, मतलब उसको प्रोत्साहित करेंगे, समझे। यानी सत्रह का क्या हो जाएगा, एक नंबर हो जाएगा, समझ गए। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा समावेश का नियम है। समावेश का नियम है तो पहला है विभेदन तो होगा नहीं, मानकीकृत अनुदेशन, मानकीकृत भी निगेटिव सेंस जाता है, विभेदन भेदभाव भी नहीं करना है। और चौथा है पृथक्करण भी बच्चा को नहीं करना था, बच गया आपका व्यक्तिगत विभिन्नता को स्वीकार करना, यही आपका क्या है, ये समावेशी शिक्षा का ये नियम है। आपका क्या हो जाएगा, आपका अठारह का तीन नंबर हो जाएगा, समझे। अगला है आपका उन्नीस नंबर, एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है यानी कम देख सकता है, समझे, ज़्यादा नहीं देख सकता, तो उसके लिए आप क्या करें, कक्षा पर शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करेंगे, उसे एक अलग अलग संस्थान तो आपका क्या हो जाता है, निगेटिव आ जाता है, समझे। समा समावेशी प्रावधान को पालन करते हुए नियमित स्कूल में जाने, हाँ ये सही हो सकता है, बच्चा को हम कहाँ भेजेंगे, नियमित स्कूल में भेजेंगे, सही हो सकता है। बिना किसी बिना किसी विशेष प्रावधान वाले नियमित में डाल देना चाहिए ताकि उसकी स्थिति से जूझने की क्षमता, देखिए समावेशी प्रावधान मतलब उसको जैसा आवश्यकता है ये वाला तो सही होगा, लेकिन ये वाला गलत इसलिए हो जाएगा क्योंकि मान लीजिए अंधा व्यक्ति उसको नहीं दिखाई दे रहा है तो उसको ब्रेल लिपि या उसको आगे बढ़ ये सब व्यवस्था करवाएंगे ना, समझे, बच्चा नहीं देख सकता सुन तो सकता है ना, तो ये सब तो विशेष प्रावधान उसका होना चाहिए। तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर उन्नीस का तीन नंबर हो जाएगा, समझे, कि उसे समावेशी प्रावधान का पालन करने वाले नियमित स्कूल में जाना चाहिए, समझ गए, तो उन्नीस का तीन नंबर हो जाएगा। घर पर शिक्षा प्राप्त कहाँ से उसको विशेष प्रावधान मिलेगा, इसलिए एक नंबर भी गलत है। अगला क्वेश्चन है कि बीस नंबर, निम्न में कौन सी शिक्षा प्रणाली कक्षा में सृजनात्मकता में सहायक होगी, समझे। पहला ऑप्शन है कि कल्पना कल्पनाशील उत्तरों का स्वीकारना, एकदम सही बात है, कल्पनाशील मतलब कल्पना करने वाले उत्तरों को स्वीकारना, ये भी सही है, सृजनात्मकता को बढ़ाने। दूसरा है विचार मंथन पर बल देना, ये भी सही है कि आपको विचार मंथन में क्या है बल देना। आगे ऑप्शन है कि अभिसारी चिंता, देखिए अभिसारी नहीं अपसारी चिंतन पर बल देना है, समझे, किस चिंतन पर बल देना है, अपसारी, एक मतलब तीन नंबर गलत हो गया, तो तीन नंबर गलत हो गया, समझे, तो तीन गलत हो गया, समझे। चौथा है असहमति के प्रति सहानुभूति, यानी कहने का मतलब क्या हुआ, असहमति के प्रति सहानुभूति का मतलब हुआ कि जो कोई अथी कह रहा है तो उस पर हम मान लीजिए कोई गलत ही चीज़ है तो उसको हम क्या करेंगे, सहन सहनशीलता लिख रहा है कि असहमति के प्रति सहनशीलता, यानी उस पर हम सहनशील रहेंगे, समझे। तो ये आपका क्या है कि सहनशीलता मतलब उस पर सेंसिटिव रहेंगे, ये भी आपका क्या हो सकता है कि सही हो सकता है, समझे। यानी टॉलरेंस ऑफ जो इंग्लिश है उसका डिसेंट, यानी असहमति के प्रति सहनशीलता का मतलब हो गया कि जो चीज़ नहीं है उस पर भी हम सहनशील रहेंगे, तब ना हम सृजनात्मकता सृजनात्मकता का विकास होगा। यानी आपका एक दो और चार सही है, समझे, यानी एक दो चार देख लीजिए कहाँ पर सही है, तो एक दो चार, यानी एक दो चार, यही आपका क्या हो जाएगा, बीस का आपका एक दो क्या हो जाएगा, चार सही हो जाएगा, समझे। आपका यहाँ पर चार नंबर, ए, ए, तीन नंबर तो गलती था तो दो नंबर होगा नहीं, समझे। चार नंबर सही है, जिसके कारण क्या होगा, क्या आप सहमति के प्रति सहनशीलता, इसीलिए इसका बीस का चार नंबर हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि एक स्वेर चिंतन यानी आत्मविहोर वाले, आत्मविहोर मतलब अपने में वो क्या है कि बच्चा ए, मतलब क्या उसको बोलते हैं कि अपने में वो लीन है बच्चा, समझे, जिसे ऑक्टिम बोलते हैं बच्चा, जिसे आत्म स्वलीनता जिसे बोलते हैं हम लोग। एक स्वर चिंतन यानी आत्मलीन, आत्मविहो यानी स्वलीनता वाले छात्र जो आयोजित सत्र की सामूहिक क्रियाकलापों को करने में कठिनाई का सामना कर रहा है कर रहा है कि सहायता के लिए निम्नलिखित में कौन सी विधि समावेशी दृष्टिकोण के अनुरूप नहीं है। नोट मतलब नहीं, निगेटिव पूछ रहा है। पहला है सामूहिक कार्य के दौरान उपयुक्त प्रत्यक्ष एवं लिखित सामग्री देना, समझे, पहला ऑप्शन है आपका ये, तो ये हो, ये तो आपका पॉजिटिव है कि सही बात है। सामूहिक कार्य के दौरान उपयुक्त प्रत्यक्ष और लिखित सामग्री देना, तो ये आपका सही है, लेकिन निगेटिव पूछ रहा है, ये आंसर होगा नहीं। दूसरा है कि बच्चों को कम शोर वाले विश्रांत वातावरण में अनुमति देना, ये भी सही बात है कि बच्चा अकेले रहा है उसको कम शोर वाले अथी में ये भी सही है। तीसरा बच्चों को देखिए विशिष्ट स्कूल तो आपका निगेटिव सेंस में होता है, ऐसे ही ऑप्शन कट गया। चौथा है कि समान कक्षा में प्रतिकारी ट्यूटर, प्रतिकारी मतलब उसके जो जानकार है उसको एक ट्यूटर मतलब होता है सहकारी एक देना, ये भी सही है। नहीं आपका इक्कीस का तीन नंबर हो जाएगा, इस विशिष्ट स्कूल में बच्चा को नहीं भेजना, ये निगेटिव होता है। बाईस नंबर है कि एक प्राथमिक कक्षा में शिक्षक को छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए क्या करना चाहिए, तो प्रोत्साहित करना चाहिए, तो ये सही हो सकता है। हतोत्साहित तो करना नहीं, अनुमति नहीं देना है और सजा देना, तो आपका एकदम हल्का क्वेश्चन था, बाईस का एक नंबर हो जाएगा, समझ गए। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि विद्यालय के छात्रों में पाठ्य पुस्तकों को याद करने, पुनः उगल देने की योग्यता के स्थान पर उनमें अपनी आवाज़ उठाने, जिज्ञासा शांत करने, क्रियाशील होने एवं प्रश्न पूछने के बाद विवाद समूह में विभाजन एकता विकसित करनी चाहिए। एकदम सही बात है, लेकिन देखिए शुरू में जो पूछेंगे पाठ्य पुस्तक याद करना है तो उसको निगेटिव मान लेंगे, समझे। तो ये चीज़ क्या है कि ऑप्शन देखिए घुमा देता है, इसीलिए आपको थोड़ा इस पर ध्यान भी देना है, पूरा पढ़िए क्वेश्चन, समझे, हड़बड़ हड़बड़ नहीं कीजिए, नहीं तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन कैसे घुमाया है, देख रहे हैं ना कि कथन कह रहा है कि विद्यालयों में छात्रों में पाठ्य पुस्तकों को याद करने, पुनः उगल देने की योग्यता के स्थान पर, देख रहे हैं घुमा दिया है, उनमें अपनी आवाज़ उठाने, जिज्ञासा शांत करने, क्रियाशील होने, प्रश्न पूछने के बाद विवाद करने, समूह में कार्य करने की योग्यता विकसित करने चाहिए। एकदम सही बात है। दूसरा है कि अधिगम का स्वरूप क्रियाशील एवं सामाजिक है। देखिए जो अधिगम का ही स्वरूप है, जो सीखने का ही स्वरूप है, क्या है, क्रियाशील है कि नहीं, क्योंकि यहाँ बोल रहा है क्रियाशील है, आप समूह में कार्य किए तो ये भी एक तरह का सामाजिक है, यानी आपका ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है ए का, समझे, यानी सामाजिक इन दोनों एक दूसरे से कोरिलेट होता है ना, तब कहते हैं व्याख्या करता है, समझ गए। तो आपका तेईस का क्या हो जाएगा, एक नंबर हो जाएगा, समझे। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि एक विशेष विषय में ज्ञान और संबंधों को सुव्यवस्थित तथा निरूपित करने के लिए आलेखीय साधनों का प्रयोग क्या कहलाता है। यानी कहने का मतलब क्वेश्चन आपका कह रहा है कि एक विशेष विषय में ज्ञान और संबंधों का जो आपका एक विशेष विषय में ज्ञान और संबंधों को सुव्यवस्थित तथा निरूपित करने के लिए आलेखीय साधनों का प्रयोग। तो देखिएगा इसे कहते हैं कौन, देखिए आप लोग मैप बनाते हैं या कोई चीज़ आप डायग्राम बनाते हैं तो क्या होता है उसको एक तरह से निरूपित, जैसे मैप पे होता है तो क्या होता है उसको थोड़ा जगह में हम बहुत चीज़ लिख देते हैं। तो वही करा है कि एक विषय, एक विशेष विषय में ज्ञान और संबंधों को सुव्यवस्थित तथा निरूपित करने के लिए आलेखीय साधनों का प्रयोग आपका क्या कहलाता है, संकल्पना मानचित्र कहलाता है। स्मृति सहायक तो होगा ना, अग्रलिखित खंड तो होगा नहीं, यानी कॉन्सेप्ट मैप इसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं ना, एक तरह का कॉन्सेप्ट का मैप बना देते हैं, समझे। तो यही आपका चौबीस का क्या जाता है, यही आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर आपका है कि उस उदाहरण को चुनिए जो आंतरिक प्रेरणा को दर्शाता है, यानी इंटरनल मोटिवेशन को दर्शाता है। पहला ऑप्शन है कि रोहिणी परीक्षा में अच्छे अंक के लिए परिश्रम कर रही है क्योंकि उसके माता पिता ने उसे नब्बे परसेंट ऊपर अंक, ये तो क्या हो गया आपका, ये आपका ये बाह्य मोटिवेशन हो गया, यानी ये एक्सटर्नल मोटिवेशन हुआ, इंटरनल मोटिवेशन नहीं हुआ, यानी ये पुरस्कार के लिए पढ़ रही है। दूसरा है रूमा अपना गृह कार्य पूरा कर रहा है क्योंकि उनके माता पिता उसे टीवी देखने देंगे, ये भी क्या है, बाह्य मोटिवेशन है। रोमा बहुत से पुस्तक पढ़ रही है क्योंकि रीडिंग, रीडिंग स्टार बोर्ड पर अपना नाम ऊपर लाकर अध्यापिका की प्रशंसा पाना चाहती है, तो ये भी क्या हो गया कि बाह्य मोटिवेशन हो गया, यानी वो मतलब अध्यापिका का प्रशंसा के लिए पढ़ रही है, समझे। अगला है चौथा कि अपनी परियोजना कार्य के लिए रवि विभिन्न स्रोत तलाश कर रहा है क्योंकि उसकी नई जगह नई जानकारी लेने में रुचि लेता है। तो रुचि सब क्या होता है आपका इंटरनल मोटिवेशन होता है, यानी आंतरिक मोटिवेशन होता है, समझ गए। तो आपका यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा पच्चीस का, तो चार नंबर हो जाएगा, समझ गए। आगे क्वेश्चन है छब्बीस नंबर कि इनमें से कौन सी नीति छात्रों को चिंता का सामना करने में सहायता नहीं करता है। चिंता मतलब यहाँ पर चिंतन नहीं है, चिंता है, याद रखिएगा, समझे, यानी एंजाइटी जिसे हम लोग बोलते हैं, समझे। पहला ऑप्शन है कि छात्रों को अधिगम और अधिगम की प्रभावकारी या महत्वपूर्ण विधियाँ सीखना, तो इसके द्वारा चिंतन होगा, चिंता नहीं होगा, समझे। तो ये ऑप्शन क्या हो सकता है आपका, सही हो सकता है, समझ गए कि बच्चों में क्या कि बच्चों में क्या हो जाएगा कि अधिगम क्या, इनमें से कौन सी विधि चिंतन चिंता का सामना करने में सहायता नहीं करता है, तो ये क्या करेगा कि ये चिंतन में सहायता करता है, इसीलिए आपका क्या हो जाएगा कि ये सही हो सकता है। दूसरा है कि छात्रों को लघु अवधि के यथार्थवादी लक्ष्य निर्धारित कर, लघु अवधि मतलब वही लघु में आप कर लीजिए तो चिंता एक तरह का हो जाएगा। अगला है छात्रों को अपनी चिंता की अनुभूति के स्रोत पहचाने, आप चिंता से जो जो चीज़ होने वाला है उसकी चीज़ को आप पहचानिएगा तो चिंता होगा ही होगा। कक्षा में छात्रों को प्रदर्शन की तुलना, ये भी चिंता का कारण बन जाएगा। आपका एक नंबर हो जाएगा किसका, छब्बीस का एक नंबर हो जाएगा। छात्रों को अधिगम की प्रभावकारी महत्वपूर्ण विधियों सीखना, यह चिंता का नहीं चिंतन का ये सहायता करता है, समझे। चिंता आपका हो गया एक तरह का एक नेगेटिव सेंस में ऑप्शन हुआ, समझ गए। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि रचिता एक गणित अध्यापिका है, वह अपने छात्रों की भाषा कथन वाले प्रश्न में सही प्रक्रिया पहचानने में त्रुटि का विश्लेषण कर रही है, इसके पीछे उसका क्या उद्देश्य है? अधिक त्रुटि वाले छात्रों का क्रम त्रुटि वाले छात्रों में पृथक करना, ये तो बांटना, तुलना करना, वर्गीकृत करना, ये क्या होता है, निगेटिव होता है, ऐसे होगा नहीं। सत्ताईस का क्या हो जाएगा आपका, एक नंबर ऑप्शन क्या हो गया आपका, गलत हो गया, समझे। दूसरा है कि अधिक त्रुटि वाले छात्रों को दंड स्वरूप अधिक, देख दंड तो देना निगेटिव हो गया, ये भी कट गया। त्रुटि सुधार के लिए अभ्या-, अभ्यास भी निगेटिव होता है, प्रश्न नहीं। अगला है चौथा कि त्रुटि को समझना, क्योंकि वो छात्रों के चिंतन को समझना, एकदम सही बच्चा कैसे त्रुटि किया है उसका चिंतन समझने में सहायता करता है, तो यही आपका सत्ताईस का चार नंबर हो जाएगा। अट्ठाईस क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस किस पर बल देती है, तो ये किस पर बल देती है, परीक्षा पर देती नहीं है, स्मरण पर देती नहीं है, भेदन पर देता है। आपका बच गया चौथा ऑप्शन संप्रतीय समझ यानी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर क्या देता है कि बल देता है, इसीलिए आपका बीस का चार एक अट्ठाईस का चार नंबर हो जाएगा, समझे। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि बच्चे किस शिक्षा शास्त्र द्वारा सबसे अधिक अर्थपूर्ण अधिगम कर सकते हैं, तो व्याख्यान तो होगा नहीं, पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति भी आपका निगेटिव आता है, व्याख्यान भी निगेटिव आता है। जब वे कार्यों और क्रियाकलापों में क्रियाशीलता से भाग लेते थे, ये सही हो सकता है, समझे, ये आपका क्या होगा कि सही होगा, यही आपका सबसे बेहतर है। चौथा है कार्य को पूर्ण करने विभिन्न चरणों इनाम भी आपका निगेटिव सेंस में ये भी कट गया, तो आपका उनतीस का क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन है कि छात्रों को विभिन्न प्रकार की सामग्री का प्रावधान करवाना और उन्हें अपने अधिगम को स्वनिर्देशित करने की स्वतंत्रता डैश को बढ़ावा देने की एक विधि है। तो यंत्रवत अधिगम तो होगा नहीं, समझे, प्रतिस्थात्मक होगा नहीं, अन्वेषित हो जाएगा जिसे खोज अधिगम खोज विधि भी कहते हैं, तो ये हो सकता है। निर्देशात्मक अधिगम होगा नहीं, तो आपका तीस का क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझे। तो ऐसे ही आपका तीस क्वेश्चन हो गया, समझे, ऐसे ही हम सब आपका डाल देंगे, समझे। Thank you.